नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy में। मित्रों, आज हम आपको यहाँ पर बहुत बड़ी खबर लेकर के आए हैं। ध्यान से देखना, OMR Seet क्यों जलाई गई। कोई ऐसी परीक्षा हो जाए लोक सेवा आयोग में जो कि कंप्लीट हो जाए, ऐसा हो नहीं सकता है। ये हालात हैं आप जो देख रहे हैं पीसीएस, जी हाँ, भारत देश की होने वाली सबसे सम्मानित और बड़ी परीक्षाओं में दूसरे नंबर पर आने वाली पीसीएस की परीक्षा, जिसमें OMR Seet क्यों जलाई गई थी, इसके बारे में कुछ विस्तृत अध्ययन है, वो हम आपको दिखाएंगे, ध्यान से देखना। 10 मई को दोबारा हुई थी पीसीएस 2015 की प्री परीक्षा, पड़ताल में जुटी है सीबीआई टीम। पूरा जानकारी समझना आपके भी काम की बातें हैं। यहाँ पर एलटी ग्रेड के बारे में भी बात होगी और भी कुछ ज़रूरी बातें होंगी, इसलिए इस खबर को पूरा देखना। जैसे जैसे सीबीआई की जांच आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे पीसीएस 2015 की प्री परीक्षा की गड़बड़ी की परत दर परत खुल रही है। सीबीआई की जांच अभी तक 10 मई 2015 को दोबारा कराई गई परीक्षा पर टिकी है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने उक्त परीक्षा के अभ्यर्थियों की OMR Seet जला दिया था। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि आयोग ने 2015 की जो परीक्षा हुई थी पीसीएस की, उसकी OMR Seet को क्यों जलाया? आखिर कुछ ना कुछ दाल में काला तो रहा होगा ना, तभी तो जलाया गया। जबकि कुछ OMR Seet को कबाड़ में बेचने की बात भी कही जा रही है। इसमें उस अधिकारी की भूमिका अहम है जिसे सीबीआई ने पूछताछ के लिए विदेश से बुलाया है। मामले की तह में जाने के लिए सीबीआई ने इस अधिकारी से अपने कैंप कार्यालय में घंटों पूछताछ करने के साथ उन्हें लोक सेवा आयोग से भी लेकर गई है। इतना ही नहीं, वहां घंटों पूछताछ करके गड़बड़ी का पता लगाने का प्रयास भी किया गया। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 29 मार्च 2015 को PCS pre 2015 की परीक्षा का आयोजन किया था। प्रथम पाली के दौरान लखनऊ में पेपर लीक हो गया। लखनऊ के कृष्णा नगर थाने में एसटीएफ द्वारा उसकी रिपोर्ट दर्ज कराई गई। पेपर लीक होने के बाद 30 मार्च को अभ्यर्थियों ने लोक सेवा आयोग पर उग्र प्रदर्शन किया था। प्रदर्शन के दौरान गोली भी चली थी। अभ्यर्थियों को इस तरह से उग्र प्रदर्शन करते हुए <clears throat> देखकर आयोग ने प्री परीक्षा को निरस्त कर दिया। फिर 10 मई 2015 को प्री परीक्षा दोबारा कराई गई। परीक्षा का रिजल्ट घोषित करने के बाद अभ्यर्थियों की OMR Seet नष्ट कर दी गई, जबकि कुछ को कबाड़ में बेचा गया। सीबीआई यही जानने में जुटी है कि 29 मार्च को कराई गई परीक्षा की OMR Seet आयोग के पास सुरक्षित रखी है। इसके पहले भी परीक्षा की OMR Seet भी है। फिर 10 मई को जो परीक्षा की गई थी उसका ओएमआर क्यों जलाया गया, जबकि उसी के आधार पर मुख्य परीक्षा की मेरिट बनाई गई है। मेरिट कैसे व किस आधार पर बनी है, उसे जानने के लिए OMR Seet का होना जरूरी है। गड़बड़ी जानने के लिए सीबीआई उस परीक्षा में प्रमुख भूमिका निभाने वाले विदेश से बुलाए गए अधिकारी से लगातार पूछताछ कर रही है। सत्यता जानने के लिए उनका नार्को टेस्ट भी कराया जा सकता है। तो ये है हमारे देश के हालात। उन युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है जो रात दिन अपना एक करके कुछ कर गुजरने का कोशिश करते हैं।
तो लास्ट में वही लगता है क्या हतोत्साहित हो जाते हैं ना। क्यों? क्योंकि सब कुछ घर बार, खेत गृहस्थी, गेहूं चावल बेच करके जो आके पढ़ रहे हैं, उनके घर वाले उन्हें कब तक पढ़ाएंगे। सरकार परीक्षा शुल्क के रूप में 500 से 800 रुपये, हज़ार रुपये वसूलती है। इस तरह से वो हज़ारों करोड़ रुपए वसूलती है, लेकिन वैकेंसी लटक जाती है तीन साल तक कोर्ट में, फिर कोर्ट से हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में आती जाती रहती है और बच्चे तैयारी करते रहते हैं। इस देश के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है, इसे आप लोग मानिए और आप लोग भी कुछ समझने की कोशिश करिए और सरकारी नौकरी की बजाय कुछ बिजनेस धंधा के बारे में भी सोचिए, नहीं तो आगे चल के देश के लिए जो सिस्टम बन रहा है वो बड़ा गड़बड़ हो रहा है। और अगर आपके कोई विचार हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट खबर के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को। जय हिंद मित्रों।